Hello everyone, I am Akash Gaur, welcome back to आपका अपना Indian Medical Lecture। Spinal cord क्या होती है, हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में समझाऊंगा, नोट्स भी दूंगा, स्क्रीनशॉट लेने का टाइम दूंगा आपको प्रॉपरली। याद रखना हिंदी इंग्लिश, एक बार चैनल विजिट करके देख लो, बहुत सारे टॉपिक आप लोगों के लिए वहाँ पर डले होंगे मेडिकल से रिलेटेड। देखो, spinal cord is a long thin tube like structure, it is a part of CNS, central nervous system. बोलना है जो Spinal cord जो होती है, स्पाइनल पतली एवं लंबी ट्यूब होती है, ठीक है। यह केंद्रीय तंत्रिका तंत्र का ही भाग है। सिंपल बात है, हम लोगों ने डिस्कस करा था मेरी पुरानी वीडियो में, आप लोग जाके देख सकते हो कि मैंने आपको सिंपली Central nervous system पढ़ाया था, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र, ठीक है। इसमें मैंने बोला है जो Spinal cord है जो आपको दिखाई दे रही है, ये Central nervous system यानी कि CNS का ही भाग होता है। Brain और Spinal cord CNS में आती है। It start from the medulla oblongata and extend down first and second lumbar vertebra. ये समझो first and second lumbar vertebra का मतलब क्या है, जो यह जो मेडुला ओब्लांगेटा से चालू होती है और नीचे फर्स्ट सेकंड वर्टिब्रा तक फैली होती है। एक बार डायग्राम देखो आप, ये रहा आपका Spinal cord, ठीक है, ये रहा आपका Brain. यहाँ से आपको ये भाग आपने अगर पढ़ा होगा तो यहाँ पे लास्ट में जो आता है मेडुला ओब्लांगेटा आता है। मेडुला ओब्लांगेटा से आपकी Spinal cord चालू होती है। तो मैंने यही लिखा हुआ है कि फर्स्ट सेकंड Lumber Vertebra तक एक्सटेंड, बोलना है नीचे कहाँ तक, और नीचे फर्स्ट सेकंड Lumber Vertebra, ये डाउन देखो, ये रहा आपका फर्स्ट और ये सेकंड Lumber Vertebra, यहाँ तक आपकी Spinal cord आई है। मैंने ये बोला है कि जो Spinal cord है मेडुला ओब्लांगेटा से चालू होकर सीधी नीचे आती है कहाँ तक, फर्स्ट सेकंड Lumber Vertebra तक, ठीक है। एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ, यहाँ मेडुला ओब्लांगेटा से चालू होती है, नीचे फर्स्ट सेकंड Lumber Vertebra तक आती है, यहाँ से यहाँ तक। Spinal cord is main pathway of brain, ये बोलना है कि जो मस्तिष्क तक जाने का एकमात्र रास्ता है। देखो आपको सिंपल बात बताता हूँ, यदि आपको कोई चीज़ न्यूट्रिशन को, कुछ भी चीज़ों को आपको Brain तक जाना है, एटलीस्ट बैक्टीरिया को भी Brain तक जाना है, तो वो सीधे Spinal cord के सीएसएफ के थ्रू ही Brain तक जाएगा, ये चीज़ ध्यान रखना। तो कोई भी चीज़ को अगर ट्रेवल करना है आपके सिंपली Brain तक, तो Brain तक ट्रेवल करने के लिए, Brain तक जाने के लिए उसको Spinal cord से ही होकर जाना पड़ेगा, ये चीज़ ध्यान रखना। तो मेन पाथवे, पाथवे का मतलब होता है गाइज रास्ता, एकमात्र रास्ता है दिमाग तक जाने का, जो कि Spinal cord. जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर मैं आगे बढ़ता हूँ।
देखो एक बार रिपीट कर देता हूँ, Spinal cord होती है पतली होती है, लंबी होती है, ट्यूब होती है। देखो पतली सी लंबी ट्यूब होती है जो कि केंद्रीय तंत्रिका तंत्र यानी कि Central nervous system का एक भाग है। दूसरी चीज मैंने बोली it start from the medulla oblongata से चालू होती है और एक्सटेंड कहाँ तक फैली रहती है, नीचे Lumber Vertebra तक। दूसरी चीज है जो मस्तिष्क तक जाने का एकमात्र रास्ता होती है Spinal cord. नेक्स्ट पेज पढ़ता हूँ। लेंथ जो मेन के अंदर 45 सेंटीमीटर, फीमेल के अंदर 43 सेंटीमीटर, 45 सेंटीमीटर लंबी मेल के अंदर होती है, पुरुषों के अंदर थोड़ी लंबी है, महिलाओं के अंदर थोड़ी छोटी होती है Spinal cord. इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो, ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में आता है शॉर्ट क्वेश्चन में। क्लियर हुआ गाइस? तो मेन के अंदर यानी कि मेल के अंदर 45 सेंटीमीटर, फीमेल के अंदर 43 सेंटीमीटर। नेक्स्ट वे अब आता है आपका वर्टिब्रेट कॉलम, Spinal column, जिसे वर्टिब्रेट कॉलम को स्पाइनल, अब ये कॉलम क्या होते हैं guys? A column of bone is called vertebra which is also called spinal column. बोलना है कि हड्डियों के, हड्डियों के जो कि कॉलम होते हैं, कॉलम, हड्डियों के कॉलम को ही वर्टिब्रेट कहते हैं और यह Spinal column भी कहते के नाम से भी जाना जाता है। देखो डायग्राम देख लो आप एक बार। देखो गाइस, ये पतली सी जो ट्यूब है ये हमारी Spinal cord है, पर ये Spinal cord बाहर जो आपको हड्डियां दिख रही है गाइस, इन हड्डियों के द्वारा सुरक्षित रहती है ये। आया आपको समझ में? तो मैं यही बोल रहा हूँ गाइस यहाँ पे कि जो कॉलम होते हैं, कॉलम जो हड्डियों के कॉलम वर्टिब्रे को कहते हैं, ये वर्टिब्रा है, 1 2 3 छोटे छोटे टुकड़े होते हैं जो जमे हुए होते हैं Spinal cord के चारों तरफ। डायग्राम आप देख सकते हो, यहाँ भी कॉलम है, यहाँ भी हड्डी है, बीच में आपकी स्मूथ ट्यूब है, ठीक है। तो इनको देखो, या तो आप Spinal column का हो या Spinal column का हो या स्पाइनल वर्टिब्रेट का हो, ठीक है, या वर्टिब्रल कॉलम का हो, इनको तीनों नाम से जाना जाता है, ठीक है। Next, as skull protect a brain, exact vertebra protect spinal cord. बोलना है कि जिस जैसे स्कल हमारे यानी कि खोपड़ी हमारे मस्तिष्क को सुरक्षा देती है, उसी प्रकार जो वर्टिब्रेट यानी कि जो ये कॉलम है ना, ये Spinal cord को सुरक्षा देता है। देखो डायग्राम, मैंने कहा जैसे कि ये जो खोपड़ी ऊपर की स्पाइनल सॉरी स्कल है, स्कल हमें किसको सुरक्षा देती है गाइस? हमारे Brain को, मस्तिष्क को। और जो पतली सी Spinal cord है, इस Spinal cord को सुरक्षा देने का काम किसका होता है? ये वर्टिब्रा, जिसे हम स्पाइनल कॉलम, वर्टिब्रल कॉलम बहुत सारे नामों से यहाँ पे पुकार रहे हैं। इतनी चीज़ समझ में आई। नेक्स्ट चीज, बिटवीन टू Lumber Vertebra, देखो between two number vertebra, lumbar vertebra है, lumbar vertebra present cartilage connective tissue, it is provide flexibility to the spinal cord. ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज आएगा गाइस, इसको समझो। ये बोलना है कि जब दो वर्टिब्रा के बीच में इलास्टिक संयोजी ऊतक पाए जाते हैं जो कि Spinal cord को लचीला बनाते। अब देखो डायग्राम, आपको यहाँ पे ये दिख रहा है बीच बीच में खाली जगह दिख रही है गाइस, एक ऊपर वाली Spinal cord है, नीचे वाली है, इन दोनों के बीच में स्पेस होती है गाइस, जगह होती है। इस जगह में इस कनेक्टिव टिश्यू होते हैं, उन कनेक्टिव टिश्यू को हम क्या बोलते हैं, कनेक्टिव टिश्यू बोलते हैं। कौन से? Elastic connective tissue. इलास्टिक का मतलब होता है गाइस जिनको खींचा जा सके। इनकी वजह से ये टुकड़े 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 हैं ना, टुकड़े टुकड़े, अब मान लीजिए ऐसे बिल्कुल एक सीधी लंबी हड्डी बना देते जो मुड़ ही नहीं सकती हो, तो फिर क्या आप आगे झुक पाओगे, आप पीछे झुक पाओगे? नहीं। तो आप एकदम पूरा मूव कर पाते हो, क्यों? क्योंकि इन हड्डियों के बीच में गाइस जगह होती है खाली, वो इलास्टिक जो कनेक्टिव टिश्यू होते हैं, इलास्टिक संयोजी ऊतक होते हैं, वो पाए जाते हैं। उनकी वजह से जो हमारी Spinal cord है थोड़ी लचीली होती है। Next is total 33 lumbar vertebra present in spinal cord. बोलना है कि जो Spinal cord में 33 वर्टिब्रा उपस्थित रहते हैं। कितने हैं इस लंबर में? यहाँ से लेकर जोड़ेंगे तो यहाँ तक टोटल 33, टोटल 33 Lumber Vertebra पाए जाते हैं गाइज, याद रखना 33 Lumber Vertebra. Lumber vertebra की संख्या कितनी होती है? 33। क्लियर है? इसका एक बार स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे बढ़ता हूँ। ठीक है गाइस, तो मैंने आपको यही समझाया यहाँ पे, फिर से रिपीट कर देता हूँ कि जो कॉलम होते हैं वर्टिब्रा जो कि Spinal cord हड्डियों से मिलकर बने होते हैं, Spinal column भी कहते हैं। ये हम जैसे हमारे मस्तिष्क को स्कल प्रोटेक्ट करके रखती है, खोपड़ी प्रोटेक्ट करती है, इसी प्रकार से ये कॉलम Spinal cord को सुरक्षा देते हैं। इन दोनों कनेक्ट इन दोनों के बीच में जगह पाई जाती है जो कि कनेक्टिव टिश्यू होते हैं, इलास्टिक संयोजी ऊतक जिसे कहते हैं, वो इसकी वजह से लचीली रहती है। टोटल 33 Lumber Vertebra, टोटल 33 जो है इनकी संख्या 33 होती है। नेक्स्ट पेज बढ़ता हूँ। Types of vertebra, अब इन वर्टिब्रा के कितने प्रकार होते हैं देखो गाइस, बहुत इंपॉर्टेंट है। Cranial vertebra, thoracic vertebra, lumbar vertebra, sacrum vertebra, coccygeus vertebra, ये बहुत चारों इंपॉर्टेंट है। देखो ये जो है ना आपका डायग्राम देखो, ये रहा आपका Cervical vertebra. कितने होते हैं गाइस Cervical vertebra? 7, माने कि सी वन से लेकर सी सेवन तक। डायग्राम देखो, ये रहा आपका सी वन, सी वन से लेकर सी सेवन, सी वन है ये देखो, सी वन से लेकर सी सेवन कितने हैं? 7 है टोटल। ये लिखे हुए मैंने 7, कहाँ से चालू होते हैं? सी वन से सी सेवन तक जाते हैं। क्रेनियल, सर्विकल, सॉरी सर्वाइकल, ठीक है, सर्वाइकल के बाद आते हैं thoracic vertebra. Thoracic vertebra guys 12 होते हैं, सबसे ज्यादा क्वांटिटी थोरेसिक की ही होती है, 12 होती है। टी वन से चालू होकर टी ट्वेल्व तक, देखो ये रहा आपका सर्वाइकल 1 से लेकर 7 तक, यहां से हुआ आपका थोरेसिक वर्टिब्रा टी वन से लेकर टी ट्वेल्व तक, कितने हुए? 12 हुए गाइस, ठीक है। इसके बाद आता है गाइस आपका Lumber Vertebra. Lumber Vertebra कितने होते हैं? सॉरी Lumber Vertebra कितने होते हैं? डायग्राम देखो, ये रहे एल वन से चालू होता है Lumber Vertebra और एल फाइव तक जाता है, one two three four five, total five lumbar vertebra होते हैं। इसके बाद सेक्रम वर्टिब्रा वन, टोटल फाइव होते हैं, ये भी एस वन से लेकर एस फाइव तक। डायग्राम देखो, ये रहा एस वन से लेकर एस फाइव तक टोटल, ठीक है। और एस फाइव के बाद यहाँ पे आपको दिख रहेगा, दिखाई दे रहा है लास्ट में ये जो होते हैं फ्यूज रहते हैं, चारों फ्यूज रहते हैं लास्ट वाले, ठीक है। ये चारों फ्यूज होते हैं, जब इक्कीस साल की उम्र हो जाती है तब ये जो है ना, ये चार फ्यूज हो जाते हैं, नीचे जाके आपस में जुड़ जाते हैं, यानी कि फ्यूज बन जाता है, ठीक है। तो टोटल कितने Lumber Vertebra हुआ है? Cervical vertebrata ऊपर सात होते हैं, थोरेसिक बारह होते हैं, लंबर पाँच होते हैं, सेक्रम होते हैं आपके पाँच होते हैं और कॉक्सी कोक्सिगस वर्टिब्रा चार होते हैं, ठीक है, जो कि फ्यूज रहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पेज पे बढ़ता हूँ, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। अब देखो, अब जो कवरिंग ऑफ Spinal cord, जो Spinal cord है ना गाइस, देखो सिंपली ये पूरी Spinal cord है, इसकी सुरक्षा जरूरी है। तो इसकी सुरक्षा कौन करती है? कवरिंग कितनी तरफ से रहती है? Like brain, spinal cord is also protected by three layer which is called meninges. देखो गाइस, मेनिंजस अभी पढ़ाया था Brain में, जाके देखो मेरी वीडियो। मस्तिष्क की तरह ही Spinal cord में भी तीन परतें पाई जाती है, ठीक है, तीन परतें पाई जाती हैं जिन्हें मेनिंजस कहते हैं। एक दो तीन, इन तीन लेयर को मेनिंजस। कौन कौन सी होती है गाइस? ये ड्यूरामेटर, एर्केनोइड मेटर और पिया मेटर, जो कि हमारे मस्तिष्क के ऊपर लेयर थी, उसी प्रकार से सेम मेनिंजस, सेम तीनों लेयरें भी इसके अंदर पाई जाएगी, ठीक है। ड्यूरामेटर, आर्कनोइड मेटर और पिया या पाया मेटर। डायग्राम देख सकते हो आप लोग, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर मैं आगे बढ़ता हूँ। गाइस बहुत इंपॉर्टेंट है ये मेनिंजस लेयर कितनी होती है, ड्यूरा, एर्कनोइड और पिया या पाया मेटर, ठीक है। ये कवरिंग की बात हुई। अब देखो गाइस Spinal cord सेगमेंट, अब इसके कितने सेगमेंट होते हैं? देखो सेगमेंट का मतलब होता है गाइस, ये बीच बीच में जो जगहें दिख रही है ना, ये सेगमेंट है, ठीक है। जो आपको ये दिख रहा है ये सेगमेंट बटे हुए, जैसे कि Lumber Vertebra का एक सेगमेंट, दो तीन चार पाँच, ये सेगमेंट है। Spinal cord has thirty one segment and in this every segment arise pair of spinal nerve. बोलना है कि जो Spinal cord में इकतीस सेगमेंट होते हैं और हर एक सेगमेंट में से एक जोड़ी स्पाइनल निकलते, इकतीस निकलेंगे स्पाइनल भी। देखो ये आपको स्पाइनल सेगमेंट है, इसके बीच बीच में से क्या निकलते हैं, ऐसे ऐसे अराइज होते हैं, क्या स्पाइनल सेगमेंट लेते हैं, स्पाइनल सेगमेंट जुड़े होते हैं Spinal nerve. नर्व यानी कि इससे धागे जैसे संरचना निकलती है। ये देखो धागा दिख रहा है आपको, इधर से भी निकलेगा इधर से भी निकलेगा, हर एक पेयर में से पेयर निकलते दो के, यानी कि एक सेगमेंट में से एक इधर एक इधर, यानी कि दो पेयर।
कौन कौन से होते हैं गाइस? सर्वाइकल वर्टिब्रेट होते हैं एट, थोरेसिक वर्टिब्रेट होते हैं बारह, Lumber Vertebra होते हैं पाँच, सेक्रम होते हैं पाँच और कॉक्सिकस वर्टिब्रा होता है एक। तो ये जो चा-, ये सेगमेंट है, ठीक है, सेगमेंट यहाँ से आप लोग देख सकते हैं, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो।